तो दोस्तों फाइनली सैमसंग के अभी के अनपैक्ड इवेंट में A33 5G और A53 5G ये दो स्मार्टफोन लॉन्च हो गए हैं और A73 5G को भी सैमसंग ने सीक्रेटली लॉन्च कर दिया है, लेकिन इस इवेंट का वो हिस्सा नहीं था। लेकिन अभी मेनली दो स्मार्टफोन लॉन्च हुए हैं जो कि A33 5G और A53 5G हैं। अब गाइस सबसे पहले इन दोनों स्मार्टफोन्स की प्राइसिंग से स्टार्ट कर लेते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो अभी इंडिया के जो प्राइसिंग है इनकी वो रिवील नहीं हुई है। अभी जो यूरोपियन प्राइस है वो हमारे सामने आई हुई है, जैसे कि ये ग्लोबल लॉन्च था तो वहां पर A53 5G 37,000 के आसपास था और वहीं पर A33 5G हमें 31,000 के आसपास देखने को मिल रहा था। तो हाँ, हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इंडिया में 25 26,000 के आसपास A33 5G रहेगा और A53 5G 31 32,000 के आसपास यहाँ पर रहने वाला है। अब सबसे पहले डिस्प्ले से शुरुआत कर लेते हैं। तो दोनों स्मार्टफोन्स में एमोलेड डिस्प्ले हमें देखने को मिल जाती हैं। A33 5G में 6.4 इंचेस का full HD plus super AMOLED panel लगाया गया है जो कि 90 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ आता है और गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। वहीं पर A53 5G में 6.5 इंचेस का छोटा सा बड़ा डिस्प्ले यहाँ पर यूज किया जो कि कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 के साथ आता है और यहाँ पर 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोटेक्शन भी हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। अब जो A33 5G है वहां पर 90 हर्ट्ज है और A53 5G में 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले दिया गया है। अब दोनों ही स्मार्टफोन्स काफी अच्छे डिजाइन के साथ आते हैं और बैक से आप देख सकते हैं काफी सिमिलर सा डिजाइन हमें दोनों ही स्मार्टफोन्स में बिल्कुल देखने को मिल जाता है। अब प्रोसेसर में के मामले में दोनों स्मार्टफोन्स Exynos 1280 प्रोसेसर के साथ आते थे और 5 nm की ये टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, जैसा कि हमने पहले भी इसके बारे में सुना था। तो काफ़ी पावरफुल प्रोसेसर है और डायमेंसिटी 900 के मुकाबले का ये प्रोसेसर है। इसी के साथ ही रैम प्लस वगैरह का सपोर्ट भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो परफॉर्मेंस वाइज मुझे लगता है कि सैमसंग ने एक अच्छा स्मार्टफोन लॉन्च किए हुए हैं। चार कैमरास दोनों स्मार्टफोन्स के बैक में हमें देखने को मिल जाते हैं। A33 5G में 48 मेगापिक्सल का मेन लेंस है, वहीं पर A53 5G में 64 मेगापिक्सल का मेन लेंस मिल जाता है। अब A33 5G में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है और A53 5G में 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड है। इसी के साथ ही 5 और 2 मेगापिक्सल के और लेंस A33 में है और A53 में 5 5 मेगापिक्सल के डेप्थ और मैक्रो दिए गए हैं। और फ्रंट कैमरा के मामले में A33 5G में 13 मेगापिक्सल की सेल्फी है और 32 मेगापिक्सल की सेल्फी लगाई गई है A53 5G में। अब दोनों ही कैमरास काफ़ी अच्छी कॉन्फ़िगरेशन अपने साथ लेकर आते हैं, जैसे कि फन मोड वगैरह जो है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। स्नैपचैट के साथ जो कोलेबोरेशन है वो सारे फीचर्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे और भी इंप्रूव पोर्ट्रेट मोड यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और ऑब्वियसली 60 FPS 4K वगैरह के सपोर्ट यहाँ पर सब दिए गए हैं। ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन बोले तो OIS का सपोर्ट भी यहाँ पर मिल जाता है, जिससे कि जो वीडियोस की क्वालिटी है वो आपको काफ़ी इंटरेस्टिंग मिलने वाली है। तो हाँ, नाइट और डे के लिए मुझे लगता है कि काफ़ी बेहतरीन कैमराज ये होने वाले हैं। बैटरी के मामले में पाँच पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दोनों स्मार्टफोन में लगाई गई है और 25 वोल्ट की चार्जिंग का सपोर्ट आपको इन दोनों स्मार्टफोन में मिल जाएगा। हालांकि बॉक्स से चार्जर को हटा दिया गया है और आज के दिन मैंने एक वीडियो डाली हुई है, तो आप चार्जर अगर आप इसके बारे में कुछ सोच रहे हो परचेज वगैरह करने की तो वो वीडियो आप जरूर जाकर देख सकते हैं। इसी के साथ ही सॉफ्टवेयर के मामले में वन UI 4.1 और एंड्रॉइड वाला दोनों अपने साथ लेकर आते हैं, जो कि अगेन एक अच्छी बात है। लेटेस्ट ओएस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। I P sixty seven की रेटिंग भी यहाँ पर दी गई है। और अच्छी बात, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया हुआ था कि चार साल के एंड्रॉइड अपग्रेड्स और पाँच साल के जो सिक्योरिटी पैचेस हैं वो आपको इन दोनों स्मार्टफोन्स पे मिलने वाले हैं। हालांकि जो ए सेवेंटी थ्री भी लॉन्च हुआ है ना वन हंड्रेड एट मेगापिक्सल और स्नैपड्रैगन सेवन सेवन एट जी के साथ, उसमें भी यही सिस्टम मिलने वाला है। तो हाँ, अब मैं खुश हूँ कि ए थर्टी थ्री के लिए भी एटलीस्ट इन्होंने ये चीज़ लेकर आई हुई है और चार साल के ओएस अपग्रेड या बोले तो 16 एंड्रॉइड तक आपको अपडेट इसके देखने को मिल जाएंगे। और भी बहुत सारी इंप्रूवमेंट्स है, जैसे कि 5G का सपोर्ट ये अपने साथ लेकर आते हैं। हालांकि बैंड्स वगैरह के बारे में तो अभी तक बताया नहीं है। और जो स्मार्ट थिंग्स वगैरह हैं, लिंक टू विंडोज़ वाले ऑप्शन है, उनके साथ यहाँ पर अच्छा कोलैबोरेशन इन्होंने किया हुआ है। अगर आपके पास गैलेक्सी बड्स हैं तो उनके साथ जो ऑप्टिमाइजेशन वगैरह है वो काफ़ी अच्छी हुई है। और सैमसंग ने बताया कि जो ये स्मार्टफोन बने हुए हैं, इनकी जो सिम ट्रेस वगैरह है या मटीरियल है वो हमने रिसाइकल्ड प्लास्टिक से यूज़ किया, जैसे कि जो पानी की बोटल्स वगैरह होती हैं तो उन चीज़ों से इस स्मार्टफोन को रिसाइकल करके बनाया गया। तो हाँ, एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए दोनों स्मार्टफोन कुछ इस तरह के देखने को मिल जाते हैं। गाइस, कुछ इस तरह के स्मार्टफोन है और काफ़ी अच्छे अच्छे कलर्स में देखने को मिलते हैं, जैसे कि ऑसम ब्लू हो गया और ऑसम पीच वगैरह कलर्स हैं। तो हाँ, कुछ इस तरह के कलर्स में हमें देखने को मिल जाते हैं। सो ये सारी इन्फॉर्मेशन वगैरह जो है मैंने आपके साथ शेयर कर दी हुई है। और प्राइसिंग जैसा कि मैंने बताया पच्चीस से छब्बीस हज़ार के आसपास A thirty three five G रहेगा और थर्टी टू थाउजेंड के आसपास ए फिफ्टी थ्री की प्राइस हमें देखने को मिल सकती है। बाकी इंडिया में जब भी इनकी प्राइसिंग आती है तो मैं अपने यूट्यूब चैनल के कम्युनिटी सेक्शन में आपको बता दूंगा, तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। और आपका इन दोनों स्मार्टफोन्स के बारे में क्या सोचना है, ओवर प्राइस लगे आपको या अच्छी स्पेसिफिकेशन लगी, कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर बताइएगा। आपसे मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ।